एक छोटा सा सीरीज शुरू कर रहें, NET और J जो अभी competition exam आने वाले हैं उनके लिए जिसमें आप organic community में isomerism से जुड़ी हुई important चीज़े सीखेंगे छोटे-छोटे वीडियो में optical isomerism, geometrical isomerism और isomerism से जुड़ी हुई important बातें चोटे से वीडियो में practice के साथ और कुछ चोटे से आपके लिए example भी छोड़ जाएंगे जिसको आप घर पे solve कर सकते हैं, comment में उसके answer दे सकते हैं तो उसका first वीडियो लेकर आएं जिसमें हम लोग देखेंगे जो west dash होते हैं उनको fissure projection में कैसे convert करें fissure projection आपको पता होगा horizontal और horizontal और vertical lines में दिखाते हैं horizontal lines ऐसे बाहर बाहर निकलते हैं V बन करके और जो vertical lines होते हैं वो अंदर की तरफ जा रहे होते हैं जो dash wedge होते हैं अपने पास, जो ये वाली lines हैं अपने पास, ये board पे ही हैं जो solid lines होती हैं वो board के बाहर आई होई होती हैं और जो dash करके बने होते हैं अपने पास dotted lines वो board के अंदर जा रहे होती हैं तो कैसे इनको convert करें छोड़े से वीडियो में सीखेंगे ध्यान से देखें बड़े आराम से समझ जाएंगे आप क्या करना है आपको बस जो ये dotted line वाले groups होते हैं उनको vertical position पे डाल दीजिए कहीं भी उपर या नीचे जहां मन करें वहाँ जैसे bromine dotted पे है तो हमने नीचे डाल दिया जो dotted पे रखे वे हमारे पास groups हैं उनको vertical पे डाल देना है उसके बाद क्या करना है उसके बाद जो हमारे पास बचे वे तीन groups हैं उनका sequence देखो HFCL वैसे ही वहाँ पर रख दो HFCL same sequence में देखो clockwise में यहाँ पर भी HFCL कैसे है clockwise में हो गया conversion दूसरा example में देखते हैं जैसे अगर हमारे पास एक होगा तो कैसे करेंगे हमने सीख लिया जो dotted lines होगा उसको रख देंगे vertical पे और जो sequence होगा उसको same sequence में रख देंगे vertical का मतलब हम उपर भी रख सकते थे नीचे भी रख सकते थे एक carbon पे अब अगर हमारे पास दो carbon हो तो ऐसे wedge dash में दिये गए हो इनको कैसे convert करें fisher में फिर से वही rule आपको लगाना है जो आपके पास dotted lines पे हैं उनको कहां डाल देना है verticals पे तो यह जो dotted lines पे पड़े हुए हैं इनको vertical पे डाल दीजिए उसके पास जो sequence maintain है BRCL तो यहाँ पर भी आप BRCL जैसा sequence है यह clockwise में जाएंगे अपने पास वहाँ पर भी BRCL ऐसे clockwise में यहाँ पर BRCL anti-clockwise में वहाँ पर भी BRCL anti-clockwise में काम खतम समझ रहे हैं जो dotted lines पे groups दिखाए जाते हैं उनको vertical पे डाल दीजिए ऐसा क्यों करते हैं बताया सबसे पहले ना जो Fisser में होते हैं Fisser projection में vertical position का मतलब होता है vertical पे जो groups होते हैं वो अंदर की तरफ भागते हैं और जो horizontal पे होते हैं वो ऐसे बाहर आ रहे होते हैं तो जो dotted होते हैं उसका मतलब क्या है बोर्ड के अंदर जा रहे हैं इसलिए उनको vertical पे डाल देते हैं बस काम खतम हो जाता है एक चिराल कार्बन के about dash ways बना हो या फिर दो चिराल कार्बन के about dash ways बने हो उनको आप फड़ाफट Fisser projection में convert कर सकते हैं वही अपने exam में आते हैं अगर आप सीख गए तो एक दो question के और practice कर लेते हैं जैसे ये इनको कैसे convert करोगे dotted पे CH3 उचलो ओपर रख लेते हैं CH3 vertical में कहीं भी रखना है उसके बाद FCLBR यहाँ पर भी ऐसे डाल दीजिए FCLBR same sequence follow होना चाहिए FCLBR में FCLBR clockwise वहाँ पर भी FCLBR clockwise हो गया conversion ये दोनों अलग-अलग structure हैं क्या नहीं same structure के दो projection बनाए गए हैं एक अपने पास wedge dash में और एक अपने पास fissor projection horizontal और vertical lines में चलिए 4 number पे देखते हैं इसको कैसे convert करेंगे अपने पास pH, CH3, HBR लगे हैं तो जो dotted पे लगे हैं pH उनको डाल दीजिए vertical पे और HBR, CH3, HBR, CH3 फड़ फड़ आपका conversion हो गया, कहां से dash wedge projection से आपने इसको convert कर दिया, fissor projection में ठीक हैं तो मेरे इसाब से अब आप सीख गए होंगे, एक बार ये इसका भी कर लेते हैं, दो छिराल carbon continuing अगर हमारे पास होते हैं फिर से क्या करेंगे, जो dotted पे लगे हैं उनको vertical पे डाल देंगे, जो dotted पे लगे हैं उनको vertical पे डाल देंगे और जो हमारे पास sequence है HD, HD करके कैसे आते हैं HD clockwise में, तो यहाँ पर भी HD clockwise में, यहाँ पर CH3H, CH3H, anti-clockwise जैसे लगे हैं, वैसे ही यहाँ पर डाल दीजिए, CH3H, CH3H, बस आपको इतना ध्यान रखना है, जो dotted पे लगे हुए groups हैं, उनको हमेशा vertical पे डालें, क्योंकि vertical का मतलब ह होता है, बोर्ड के अंदर जा रहा है groups, बस वही आप maintain करिए, आपके question हमेशा फड़ाफट बन जाएंगे, अब यह सारे आपको दिये जा रहे हैं homework, सारे अगर convert हो जाएं, किसे में problem ना हो, तो फड़ाफट आप देख सकते हैं, कहीं पर problem हो, comment करके बोल सकते हैं, अगले जो छोटे से वीडियो होंगे, उसमें आपको बताएं, जरूर जाएगा, और जो भी ऐसे छोटे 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 वीडियो अगर आप चाहते हो, organic chemistry की सर, ये वाली reaction एक्स्प्लेइन कर दीजिए, वो वाली बात बता दीजिए छोटे से वीडियो में, तो आपको पड़ाफ जो अपने निट जैसे एक्जाम के लिए काफी important होते हैं, सारे के सारे January और February मन्त में हम लोग week में तीन दिन क्लास करेंगे, दो दो घंटे की, आपको उसमें सारे important questions पर क्लास, अगर बड़े चैप्टर होंगे तो एक चैप्टर होंगे तो एक से जादा चैप्टर्स हम ल अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे तत्तक्तिली बाइवाय टाटा